नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, Karan Thapar के साथ इंटरव्यू में dhruv rathee ने pm modi पर एक बड़ा सवाल उठाया है। BJP के तमाम नेता दावा करते हैं कि pm modi का डंका बजता है, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह बोलना नहीं जानते थे और pm modi शेर की तरह दहाड़ते हैं। लेकिन dhruv rathee ने क्या सवाल उठाया है pm modi पर डरपोक होने का आरोप लगाते हुए। dhruv rathee Karan Thapar के साथ इंटरव्यू में क्या कहते हैं, जरा सुनिए। dhruv rathee कहते हैं कि ज्यादा दूर नहीं है जब ये मेरा चैनल बंद कर देंगे, तो मैं अभी से वार्निंग दे रहा हूं, बता रहा हूं कि क्या हो रहा है देश में। उस दिन का इंतजार मत करो जब मेरा चैनल भी बंद हो जाएगा और कोई बोलने वाला बचेगा नहीं, तब लेट हो जाएगा। इसके बाद Karan Thapar सवाल करते हैं कि आप ये कहना चाहते हैं कि छप्पन इंच की छाती वाले अंदर से डरपोक हैं, तो dhruv rathee जवाब देते हैं कि निश्चित तौर पर डरपोक हैं, तभी तो ये सब हो रहा है। आखिरी बार modi जी ने अनस्क्रिप्टेड इंटरव्यू आपके साथ ही किया था, उसके बाद से उन्हें इतना डर लगा इस बात का कि ऐसी बेइज्जती मेरी दोबारा नहीं होनी चाहिए। इस डर में आकर उन्होंने मीडिया पर कंट्रोल जमाया कि ऐसी बेइज्जती मैं दोबारा नहीं सह सकता, तो पूरे मीडिया पर कंट्रोल जमाने की जरूरत है, कोई मेरे खिलाफ नहीं बोल सकता। और उसके बाद उन्होंने किसी से एक भी अनस्क्रिप्टेड सवाल नहीं लिया। आगे dhruv rathee भविष्यवाणी करते हुए कहते हैं, देखना अभी इलेक्शन टाइम आ रहा है तो बहुत सारे इंटरव्यू करेंगे। एक चीज नोटिस करना कि किसी भी इंटरव्यू में उनसे कोई काउंटर सवाल नहीं किया जाएगा। इंटरव्यू करने वाले का सवाल आएगा और उनका जवाब आएगा। दूसरी तरफ से जीरो काउंटर सवाल होंगे क्योंकि सब कुछ प्लान के मुताबिक होगा, सब कुछ स्क्रिप्ट के हिसाब से किया जाएगा। उनमें हिम्मत ही नहीं है एक भी अनस्क्रिप्टेड सवाल लेने की। तो dhruv rathee कहते हैं कि pm modi में हिम्मत नहीं है बिना स्क्रिप्ट के कोई सवाल लेने की। dhruv rathee के इस आरोप में थोड़ा दम तो दिखाई देता है क्योंकि pm modi ने दस साल में एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, कोई भी एंकर इंटरव्यू में उनसे काउंटर सवाल नहीं करता। उस तरह के काउंटर सवाल भी एंकर नहीं कर सकते जैसा नाविका कुमार ने निर्मला सीतारमण से किया था, भ्रष्टाचार को लेकर, BJP वॉशिंग मशीन को लेकर। इसके अलावा जैसा सुधीर चौधरी ने महंगाई को लेकर स्मृति ईरानी से सवाल किया था, जो सवाल सुधीर चौधरी और नाविका निर्मला और स्मृति ईरानी से कर गए, वैसे सवाल भी किसी इंटरव्यू में शायद pm modi से दिखाई नहीं देंगे। pm modi से दो हज़ार उन्नीस की तरह आम आप कैसे खाते हैं, इसके अलावा आप कौन सा टॉनिक लेते हैं, आप थकते क्यों नहीं हैं, इस तरह के सवाल किए जाएंगे। सनातन की पिच पर इंटरव्यू किए जाएंगे, विपक्षी नेताओं को नीचा दिखाया जाएगा। आपने अभी साउथ के एक चैनल पर इंटरव्यू देखा होगा, तमिलनाडु के एक चैनल पर इंटरव्यू दिया था pm modi ने। वहां एंकर सवाल करती हैं कि कांग्रेस लगातार चुनाव हार रही है, जबकि आप देश के सबसे सफल पॉलिटिशियन हैं, आप कांग्रेस को सलाह क्यों नहीं देते हैं। तो इस तरह के इंटरव्यू की शुरुआत हो गई है, चापलूसी वाले सवालों की शुरुआत हो गई है। तो dhruv rathee इसलिए कहते हैं कि pm modi को सवालों से डर लगता है। Karan Thapar के जिस इंटरव्यू का जिक्र किया dhruv rathee ने, वो दो हज़ार सात में Karan Thapar ने लिया था।
जहां Karan Thapar के सवालों से घबराकर PM modi पानी पीने लगे थे, माइक निकाल दिया था और इंटरव्यू छोड़ते हुए कहा था कि दोस्ती बनी रहे।
दोस्ती बनी रहे।
Karan Thapar और PM modi का इंटरव्यू काफी चर्चा में आया था और उसके बाद से ही dhruv rathee कहते हैं कि शायद PM modi ने अनस्क्रिप्टेड इंटरव्यू करना छोड़ दिया। आपको dhruv rathee की इस बात में कितना दम लगता है कि PM modi को अनस्क्रिप्टेड इंटरव्यू में डर लगता है और क्या PM modi को 10 साल में एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी चाहिए थी? टीवी चैनलों के कॉन्क्लेव में जाते हैं तो वहां पर भी सवालों का सामना करने की बजाय रैली की तरह भाषण देकर आ जाते हैं। आप dhruv rathee की बातों से कितना इत्तेफाक रखते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।